ये क्लास टेंथ के GEOGRAPHY का चैप्टर फर्स्ट है, Resources and Development। पहली बात है इसमें रिसोर्स के बारे में पढ़ना, SOIL के बारे में पढ़ना इसमें, ये पार्ट फर्स्ट है। तो SOIL most important renewable natural resource है, मतलब हमने तो SOIL बनाया नहीं है तो नेचुरली अवेलेबल है। रिसोर्स कोई भी वो चीज़ है जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए है, जिसे हम चेंज करके या कुछ भी करके हम अपने लिए बनाते हैं, अपने काम के लिए उसे यूज़ में लेते हैं। तो SOIL तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि इस पर तो सारी चीज़ें टिकी हुई हैं। SOIL it is the medium of plant growth, plus सारे प्लांट की ग्रोथ वहीं टिकी हुई है। सपोर्ट करता है different type of living organism on the earth. SOIL पे ही सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव कर रहे हैं। SOIL is a living system है। It take millions of year to form soil up to a few centimetre. मतलब SOIL को कुछ सेंटीमीटर बनने के लिए भी मिलियंस ऑफ ईयर लगते हैं, मतलब बहुत टाइम लगता है SOIL को बनने में। बनती कैसे SOIL, मतलब पार्टिकल पहाड़ों से चट्टानों से कट कट के फिर बह के जब उसके लेयर पर लेयर जमाते चले जाते हैं, इसी तरह से बनती है SOIL। Parent rock, parent rock जिसके ऊपर सब टिका हुआ है, climate, vegetation and other form of life and time, ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं किसमें, फॉर्मेशन ऑफ SOIL में। SOIL के फॉर्मेशन में कौन इंपॉर्टेंट फैक्टर है, पेरेंट रॉक या बेड रॉक, क्लाइमेट, वेजिटेशन और जितनी भी फॉर्म है लाइफ की वो सब इम्पोर्टेंट है। वेरियस फोर्सेज ऑफ नेचर, जैसे कि टेम्परेचर में चेंज हो रहा है, टेम्परेचर में चेंज हो रहा है ना, तो चट्टाने उसके ऊपर दबाव पड़ता है, जब टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होगा कम होगा तो वो टूटेंगी, तो टूट के जो पार्टिकल हटेंगे वो हवा के साथ या फिर वाटर के साथ वो बह के नीचे प्लेन्स में आएगा। इसी तरह से SOIL बनती है क्योंकि वो उसके साथ अदर चीज़ें भी मिल जाती हैं, रास्ते में अगर कुछ है तो वो भी उसे मिलता जाएगा और उस लेयर बनाएगा। तो एक सेंट कुछ सेंटीमीटर लेयर बनने में भी SOIL की मिलियंस ऑफ ईयर लग जाते हैं। तो जैसे कि चेंज टेम्परेचर में चेंज है, रनिंग वाटर जो बहता हुआ पानी आ रहा है तो वो अपने साथ कुछ ना कुछ लेके आ रहा है, विंड है, ग्लेशियर है, ये सारी एक्टिविटीज़ जो है ये कंट्रीब्यूट करती है किस चीज़ में, फॉर्मेशन ऑफ SOIL। SOIL के बनाने में कौन सी चीज़ें हेल्प करती हैं, जैसे कि टेम्परेचर चेंज इन टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बहुत कम, तो ये चेंज हो रहा है। रनिंग वाटर जो है रनिंग वाटर वो अपने साथ चीज़ों को लेके आ रहा है, विंड मतलब हवा, ग्लेशियर्स, इन सब चीज़ों की एक्टिविटी मिलके बनाती है SOIL।
Chemical and organic change which take place in the soil are equally important मतलब Soil के अंदर जो भी चेंजेस हो रहे हैं वो भी इम्पोर्टेंट हैं। Soil also consist of organic humus and inorganic material मतलब रास्ते से जो चीज़ इकट्ठा करती आएगी ना Soil जैसे कि डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म उसमें है तो ह्यूमस ये सब चीज़ बनाएँगे। इनऑर्गेनिक चट्टानों से आ ही रहा है तो इस Soil में सब कुछ मिक्सचर है। On the basis of factors responsible for soil के फॉर्मेशन के लिए जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल हैं, जैसे colour, thickness, texture, age, chemical and physical properties of soil, इस बेस पे Soil को छः पार्ट में डिवाइड किया गया है। जो इंडियन Soil है उसे हम छः टाइप में पढ़ सकते हैं, छः टाइप में बांट सकते हैं, ठीक है। किस बेस पे? Colour, thickness, texture, age, chemical composition, physical properties के बेस पे। तो वो छः टाइप कौन कौन से हैं? Alluvial soil, black soil, red and yellow soil, laterite soil, arid soil and forest soil. Soil erosion मतलब Soil का कटना या ऊपर की लेयर का हट जाना, और Soil कंजर्वेशन ये कैसे करना है, ये छोटा सा टॉपिक ये भी है। Soil Erosion का मतलब ये है कि the denudation of the soil cover, जो Soil का कवर है, ऊपर की जो लेयर है उसका हट जाना है Soil Erosion है। The process of formation of soil and erosion, soil बन भी रही है, ऊपर की लेयर हट भी रही है, ये एक साथ चलते रहते हैं, गो ऑन साइमल्टेनियसली, मतलब ये अलग से कुछ नहीं होता, ये चलते रहते हैं दोनों प्रोसेस एक साथ। इस तरह से इनका एक ना बैलेंस बना रहता है। मतलब ऐसा नहीं होता चलो अब Soil बन रही है फिर कभी Soil टूट रही है, ये प्रोसेस ना आपस में साइमल्टेनियसली चलता रहता है, मतलब एक दूसरे के साथ इस चीज़ बन भी रही है और टूट भी रही है, ऊपर की लेयर हट भी रही है और आगे जुड़ भी रही है। तो कुछ समटाइम्स जो ये बैलेंस है ये डिस्टर्ब हो जाता है ह्यूमन एक्टिविटीज़ से, जैसे कि डिफोरेस्टेशन। अगर पेड़ों को काट दिए जाएँगे तो Soil को पकड़ने की, जकड़ने की जो कैपेसिटी है वो ख़त्म, क्योंकि जो पेड़ हैं वो अपनी जड़ों में Soil को जकड़े रखते हैं, तो वो जो Soil की लेयर वो जल्दी कटती नहीं है ऊपर की लेयर। अगर डिफोरेस्टेशन करेंगे, डिफोरेस्टेशन मतलब पेड़ों को काटना, तो Soil अब Erosion के लिए तैयार है, मतलब Soil की जो ऊपर की लेयर है वो अब हटेगी क्योंकि वो जकड़ी हुई नहीं है। ओवर ग्रेजिंग मतलब अगर उसमें Soil के ऊपर जो एनिमल्स हैं वो उसमें घूम रहे हैं अपना फूड ढूँढने के लिए, तो उनके पैरों से भी जो Soil की अपर लेयर है वो हटेगी, वो लूज हो जाएगी। जब वो लूज हो जाएगी तो हवा के साथ वो बह जाएगी, तो ऊपर की लेयर का हटना ही तो Soil Erosion है।
और जो ऊपर की लेयर हटाने के लिए फैक्टर कौन से हैं कि पहली बात तो उसे जकड़ने वाला जो चीज़ें हैं, पकड़ने वाली पेड़, उसे ख़त्म कर दो तो ऊपर की लेयर लूज हो गई। ओवर ग्रेजिंग मतलब जो एनिमल उसके ऊपर घूम रहे हैं SOIL के ऊपर, तो उनके पैरों से ऊपर की लेयर लूज हो गई, तो फिर वो SOIL भग जाएगी, वो SOIL वाटर के साथ या हवा के साथ मूव हो जाएगा वहाँ से। कंस्ट्रक्शन, माइनिंग, ये सारे इफेक्ट करते हैं। विंड, वाटर, ग्लेशियर सब SOIL Erosion के लिए रेस्पॉन्सिबल है। Erosion मतलब ऊपर लेयर जो SOIL की जो ऊपर की लेयर है उसका हट जाना। जो रनिंग वाटर है, बहता हुआ पानी है, वो कट कर जाता है क्ले SOIL को और would make deep channel like gullies. मतलब जो अगर तेज़ उसमें बह फ्लो में पानी आ रहा है तो गलीज बनाता चला जाता है, मतलब वो जो SOIL की अपर लेयर है उसे हटाता चला जाता है। समटाइम वाटर फ्लो है जैसे सीट, कुछ कुछ जगह तो हो जाता है वो लेयर वो SOIL को ले जाता है, कुछ एक सीट की तरह मतलब एक ऊपर की लेयर पूरी को ले जाता है। तो इस तरह से जो SOIL की टॉप लेयर है वो वास्ट मतलब दूर जाती है, हट जाती है। तो इससे सीट Erosion भी होता है, मतलब हवा भी और पानी भी सब मिला के SOIL के जो अपर लेयर है उसे हटाने का काम करते ही हैं। और SOIL की जो अपर लेयर है उस हट जाने के प्रोसेस को कहते हैं SOIL Erosion. SOIL conservation मतलब SOIL को बचाया कैसे जाए, जो स्ट्रिप्स ऑफ ग्रास, ग्रास को ग्रो कर दो दो फसल के बीच में, अगर जहाँ जहाँ भी खाली जगह है वहाँ कुछ ना कुछ बो दो, तो अगर कुछ ना कुछ वहाँ लगा दिया जाएगा तो उसकी जड़ें मतलब कहीं भी खाली अगर SOIL मिलेगी नहीं तो ऊपर की लेयर हटेगी कैसे। तो क्रॉपिंग कर दो, कहीं खाली जगह है तो वहाँ स्ट्रिप क्रॉपिंग कर दो। बिटवीन द क्रॉप्स अगर खाली जगह है तो वहाँ पर ग्रास लगा दो। तो अगर ऊपर की लेयर अवेलेबल ही नहीं है तो Erosion कैसे होगा। अगर Erosion नहीं हो रहा तो मतलब कंजर्वेशन हो ही जाएगा ना। एक ट्री को लगाओ, पेड़ जित-, पेड़ जितने ज़्यादा लगाएंगे उतना ही वो SOIL का Erosion कम होगा, कंजर्वेशन बढ़ेगा। रॉ ऑफ सच उस तरह की अगर ट्रीज को एक लाइन में हम लगाते चले जाएंगे तो वो शेल्टर बेल्ट का काम करेगा SOIL के लिए। फर्स्ट है एलुवियल SOIL। एलुवियल SOIL वो SOIL है जो वाटर के साथ बह के आ गई है, जिसे मतलब जिसे ना वाटर ने इकट्ठा किया है, ठीक है। तो नॉर्थ के जो प्लेन है जैसे कि हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, तो ये सारे जो प्लेन है वो एलुवियल SOIL के बने हैं, मतलब ऊपर से पहाड़ों से पानी आया है, हिमालय से वाटर के साथ जो SOIL आई है उसने इसे बनाया है।
तो यहाँ कौन कौन सी रिवर हैं? जो इंडस है, गंगा है, ब्रह्मपुत्र, जिसने नॉर्दर्न प्लेन बनाया है। किसने बनाया? इंडस, गंगा है, ब्रह्मपुत्र। इन्होंने कैसे बनाया? इन ये अपने साथ जो सामान कुछ भी चीज़ें ऊपर से लेके आ रही हैं तो कहीं ना कहीं तो वो सेटल हो जाना है, तो वो प्लेन में सेटल हो गया है। तो alluvial soil is also found in the कहाँ? ईस्टर्न कोस्टल प्लेन, कहाँ है? जहाँ पर नदी है, जैसे कि डेल्टा ऑफ महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, मतलब जो नदियों ने जो प्लेन बना दिया वो है वो एलुवियल Soil. एलुवियल Soil में क्या क्या है? सैंड, सिल्ट, क्ले, अपने अपने अलग अलग रेशियो में। Soil दो टाइप की है, एलुवियल Soil भी दो टाइप की है, ओल्ड एंड न्यू। ओल्ड को कहते हैं बांगर और नई Soil को कहते हैं खादर। बांगर जो Soil है उसमें हाई कंसंट्रेशन ऑफ कंकर है, मतलब जो पुरानी इकट्ठा होते चली गई है तो वो बांगर है, उसमें कंकर ज़्यादा है, मतलब पत्थर जो चट्टानों से लेके आ गया है। Khadar has more fine particle and more fertile than the Bangar. Khadar थोड़ा नई टाइप की Soil है, उसमें कंकर थोड़ी कम है, और कंकर कम है तो वो फर्टाइल ज़्यादा है। मतलब बांगर जो है पुरानी है, पुरानी मतलब ओल्ड एलुवियल Soil है, उसमें कंकर ज़्यादा है। अब कंकर ज़्यादा है तो उसमें Soil फर्टाइल कैसे होगी फसलों के लिए। और जो नई Soil है वो खादर है, उसमें फाइन पार्टिकल्स हैं, फाइन पार्टिकल हैं तो वो क्रॉपिंग के लिए ठीक है, अच्छी है मतलब। तो ये जो Soil है ये क्रॉपिंग के लिए ठीक है। तो यहाँ पर अगर फसल अच्छी हो रही है तो यहाँ पर पॉपुलेशन भी ज़्यादा होगी। तो पहले जो भी लोग सेटल होते थे तो वो नदियों के किनारे ही सेटल होते थे, नदी के आसपास ही सेटल होते थे, क्योंकि वहाँ की जो ज़मीन है वो तब भी उपजाऊ थी। तो ये एरिया है डेंसली पॉपुलेटेड, मतलब एलुवियल Soil जहाँ भी है, नदियों ने उसे बनाया है तो नदियों के साथ बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर आई हैं। तो एलुवियल Soil कहीं ना कहीं फर्टाइल है, अच्छी फर्टिलिटी है एलुवियल Soil की, क्योंकि उसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, मिनरल भी है, ऑर्गेनिक भी है, इनऑर्गेनिक भी है, क्योंकि पानी तो सब चीज़ बहा के लेके आएगा ना अपने साथ। उसमें प्लांट के वेस्ट भी हैं और मिनरल्स भी हैं, चट्टानों सारी चीज़ें भी हैं, तो वो फर्टाइल है। इसमें क्या है, एडिक्वेट प्रोपोर्शन है किसका, पोटास का, फास्फोरिक एसिड का और लाइम का। किसके लिए आइडियल है ये? आइडियल मतलब किसकी ग्रोथ को ये प्रमोट करेगा, sugar cane, paddy, wheat, other cereals, pulse crops. इसीलिए मैं, इसीलिए जहाँ एलुवियल Soil है वहाँ पर ये सब चीज़ें होंगी, अच्छी होंगी। एलुवियल Soil कैसी Soil है? ये ट्रांसपोर्टेड Soil है, मतलब ट्रांसपोर्ट करके लाया गया है। किसने ट्रांसपोर्ट किया? वाटर ने। इसमें क्या है, रिच है ये पोटास और ह्यूमस में, क्योंकि ये जो इतने भी रिमेन्स हैं उन्हें सब इकट्ठा करके लेके आता है, पानी के साथ बहा के लेके आया है। और पुअर किसमें है? फास्फोरस में, नाइट्रोजन में। हाईली फर्टाइल है, गुड फॉर क्रॉप्स। इसमें होने वाली कॉमन क्रॉप है राइस, वीट, शुगर केन।
ये नेचर में वेरी करेगा। सैंडी लोम एंड क्ले, इसमें अमाउंट वेरी करेगी इन सब की। नेक्स्ट है ब्लैक SOIL. ब्लैक SOIL का ब्लैक इन कलर है, इसे रेगर SOIL भी कहते हैं इसे। ये आइडियल है किसके लिए? ग्रोथ के लिए, कॉटन के लिए, तो इसे ब्लैक कॉटन SOIL भी कहते हैं, बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। Regur soil, black cotton soil, इसमें अच्छी ग्रोथ होती है कॉटन की। In the climatic condition along with parent rock material, ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसके बनाने में? ब्लैक SOIL के बनाने में। ये कहाँ पर है? नॉर्थ वेस्ट डेक्कन प्लेटो में। ये बनी कैसे है? लावा के फ्लो से बनी है ब्लैक SOIL। देखो एलुवियल SOIL को लेकर आए हैं पानी बहा के, ठीक है, तो वो है जो ब्लैक SOIL है, ये बनी है लावा से, वोल्केनो जो फटा है उससे बनी है ये। तो ये कहाँ है? महाराष्ट्र, सौराष्ट्र, मालवा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, जहाँ पर प्लेटो पे है ये ब्लैक SOIL। ब्लैक SOIL किसके लिए सूटेबल है? ग्रोथ करने के लिए, कॉटन के लिए, इसलिए इसे कहते हैं कॉटन ब्लैक SOIL भी। ये किसी एक्सट्रीमली फाइन पार्टिकल की बनी होती है, क्योंकि लावा में जो चीज़ें आई हैं वो एकदम फाइन ही आई हैं। ब्लॉक्स जो ब्लैक SOIL है made up of extremely fine material. इसकी जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी है, बहुत ज़्यादा अच्छी है, मतलब सबसे ज़्यादा water holding capacity black soil की ही है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी मतलब कितना वाटर को पकड़ के रख सकती है। ये रिच है किसमें? Calcium carbonate, magnesium, potash, lime, ये सब इसमें अच्छे अमाउंट में है। पुअर है किसमें? फास्फोरिक कंटेंट में। ये डेवलप्ड है डीप क्रैक, अगर हॉट वेदर होगा तो इसमें क्रैक होंगे डीप, जो किस चीज़ में हेल्प करेंगे? प्रॉपर एरिएशन ऑफ the soil. अगर क्रैक आएँगे तो वहाँ से हवा का आना जाना होगा, तो किस चीज़ में हेल्प कर रहे हैं? एरिएशन ऑफ SOIL, जो किसके लिए अच्छी है? प्लांट की ग्रोथ के लिए। जो ब्लैक SOIL है इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी है, और जब टेम्परेचर अगर थोड़ा बढ़ेगा तो इसमें क्रैक आएँगे SOIL में, तो जो एरिएशन के लिए अच्छी है। ये स्टिकी SOIL है, चिपकने वाली SOIL है ये ब्लैक SOIL। ब्लैक SOIL का दूसरा नाम रेगर SOIL भी है, ब्लैक कॉटन SOIL भी इसे कहते हैं। इसमें ये किसमें रिच है? Iron, lime, calcium, magnesium, carbonate and alumina, ये इसमें अच्छी क्वांटिटी में है। पुअर किसमें? नाइट्रोजन एंड फास्फोरस, ये हाईली फर्टाइल SOIL है। इसमें जो मॉइस्चर की जो रिटेंशन कैपेसिटी है, मतलब वाटर होल्डिंग कैपेसिटी सबसे ज़्यादा इसी की है। इसमें डीप क्रैक कब बनते हैं? अगर थोड़ा गर्म हो, टेम्परेचर हो जाएगा तो इसमें क्रैक पड़ जाएँगे, जो एरिएशन के लिए हेल्पफुल है। एरिएशन मतलब हवा का आने जाने के लिए। सबसे ज़्यादा वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है ब्लैक SOIL की।
Red and yellow soil. Red soil develops on crystalline igneous rock. Igneous rocks बनी किससे? लावा से। तो रेड SOIL उसी से बनी है, इग्नियस रॉक से। In areas of low rainfall, जहाँ ये रेनफॉल कम है, in the eastern and southern part of the Deccan plateau, east और साउथ के पार्ट में डेक्कन प्लेटू के यहाँ रेनफॉल कम है। Also found in parts of Odisha, Chhattisgarh and Western Ghat. This soil जो है डेवलप रेडिश कलर, क्यों? क्योंकि इसमें आयरन का कंटेंट ज़्यादा है। These soil develop reddish colour. Reddish colour क्यों है? Due to diffusion of iron in crystalline and metamorphic rock. It looks yellow when it occur in a hydrated form, very red और येलो इसकी वजह से ये आयरन की वजह से। Laterite soil, it develops under tropical and subtropical climate. इसमें क्या है? Alternate wet and dry season है। ये डेफिशिएंट है किसमें? प्लांट न्यूट्रिएंट में, mostly in southern state, Western Ghat पे पाई जाती है। ये मिलती किससे? वेदरिंग ऑफ रॉक्स, रॉक के टूटने से। किस चीज़ में रिच है? फेरिक ऑक्साइड में। किसके लिए सूटेबल है? Growth of tea, coffee, coconut, rubber, ये सब इसमें हो सकता है अगर प्रॉपर मैन्योरिंग की जा सके तो। लेटराइट SOIL, लेटराइट SOIL में क्या फेरिक ऑक्साइड में रिच है ये, वेदरिंग ऑफ रॉक से बनी है। सूटेबल किसी चीज़ की ग्रोथ के लिए? चाय, कॉफ़ी और कोकोनट, रबर के लिए। It is form by the leaching process in the heavy rainfall. Less fertile तो है, only grass grow only in on in its abundance, अगर मतलब ज़्यादा फर्टाइल नहीं है ये SOIL. टी, कॉफ़ी, कोकोनट ये सब इस पर ग्रो किए जा सकते हैं प्रॉपर मैन्योरिंग के साथ, खाद गिरने से। एरिड SOIL, ये red to brown in colour है, सैंडी टेक्सचर है, मतलब रेत टाइप का। सलाइन इन नेचर है, साल्ट कंटेंट इसका सबसे हाई है, क्योंकि वाटर तो इवेपोरेट हो गया, उड़ गया, साल्ट ही बचता है इसमें। क्योंकि ये एरिड SOIL वहाँ पाई जाती है जहाँ पर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, ड्राई क्लाइमेट है, हाई टेम्परेचर है, तो इवेपोरेशन फास्ट होगा, तो मॉइस्चर तो होगा नहीं। जो लोअर होरिजन है इस SOIL का, उसमें कंकर पाए जाएंगे। ये इनफर्टाइल SOIL है, सबसे ज़्यादा कम इनफर्टाइल SOIL यही है, arid SOIL।
ये वाटर की डेफिशिएंसी इसमें होनी है, हाई लेवल का इसमें होना gypsum, calcium carbonate and sodium कंकर layer in the soil prevent करता है वाटर फ्रॉम सीपिंग अंडरग्राउंड। अगर कुछ बारिश हो गई तो उसे रोकने के लिए नीचे ये जो कंकर है वो हेल्प करते हैं। एरिड SOIL सबसे इनफर्टाइल SOIL है, इसमें वाटर कंटेंट बहुत कम है। Red to brown in colour है, सैलाइन इन नेचर है, क्योंकि इवेपोरेशन वाटर का तो हो ही जाता है ना। फॉरेस्ट SOIL कहाँ पाई जा रही है? हिली एरियाज में, हिली और माउंटेनियस एरियाज, वहाँ पर जब सफिशिएंट रेन फॉरेस्ट है, रेन फॉरेस्ट वाला एरिया में पाई जाती है forest soil. Nature of the soil depend करता है climate and altitude of the mountain पे। ये रिच किसमें है? ह्यूमस में, क्योंकि प्लांट है ये सब चीज़ तो है ही है। डेफिशिएंट किसमें है? पोटास, फास्फोरस, लाइम में। सूटेबल किसके लिए? टी, कॉफ़ी एंड स्पाइस के लिए, को ग्रो करने के लिए।